आप सभी को अपनाम हर्बल रेमेडीज में आपका स्वागत है वित्रो आपको पता होगा कि टाइफवाइड का जो फिवर होता है उसके निराकरन के लिए विभिन परकार के अंटिबायोटिक्स और अनलजेसिक्स का हम लोग इस्तिमाल करते हैं और जब कभी हमें पुराने से पुराना कफ ज्वर इस तरह की समस्षा हो जाती हैं तो बहुत सारी अंटिबायोटिक्स का हमें सिवन करना पड़ता है तो आज हम जानेंगे किस परकार आप हर्बल रेमेडीज के माद्यम से इन बिमारियों का साधान तरीके से घर्म अपना इलाज कर सकते हैं और यह जो पौदा आप देख पा रहे हैं इसको खूब कला के नाम से जाना जाता है सायद ही कोई आईरुवेद या यूनानी में कोई एडिस्टी मेडिसन हो फीवर के लिए या कफ के लिए जिसमें यह डलता ना हो बहुत ही इंपोर्टेंट मेडिसनल प्लांट है लेकिन इसकी जान करें ना होने के कारण हम इसके पूरे जो हेल्थ पोटेंशले इसको एक्स्प्लोर नहीं कर पाए है अब हम जानेंगे इसको हम सिंब्रियम एरियों के नाम से साइंटिफिकली जानते हैं ब्रैसी के सी फैमिली का है इसको हैज मस्टरड भी कहते हैं और लंदन रोकिट भी इसको भी एक आगया है इसके अंदर जो फ्लेवनाइड, ग्लाइकोसाइड, अलकलाइड और फिनॉलिक कंपाउंड पाए जाते हैं और इसके अंदर जो बीटा सीटो, स्टिरोल और ग्लुकोसाइनोलेट्स पाए जाते हैं जो कि बाद में मेटाबॉलिजम के बाद तयार करते हैं विबिन प्रकार के आईसो थायोसाइनेट्स और वो आईसो थायोसाइनेट्स बहुत सारी एंटी-कैंसरेस अक्टिविटी अपने सो करते हैं इसमें कुर्शटिन भी पाए जाता है जो कि ऐन्टियोक्सीडंट का काड़िया भी करता है तो अब हम जानेगे किस परकार से सरीर में वात्पित्व समन के लिए और कव को निसकारण करने के लिए तसारीर मैं बल को प्रदान करने के लिएए उपयोग करना चाहिए सबसे पहले आप दूद ले सकते हैं दूद में आप 500 मिली ग्राम क्योंकि इसकी गर्म पिरकिरती होती है उसनवीरिय पिरकिरती है तो आप 500 मिली ग्राम से ज़्यादा नाल हैं पांच मुनका और तीन अंजीर लेकर इसको आप पका लीजिए अच्छे से और स्वाद अनुसार इसमें आप सक्कर डालीजिए इसको पीने से आपके सरीर में सक्ती बढ़ेगी और उसक्ती से आप जो है विबिन परकार की जो मौसम बदलने के समय आपको जो बिमारियां हो जाती है इंफिलिंजा हो जाता है फिवर हो जाता है उससे आप साधान रूप से एजी ली निजात पा सकते हैं अब आपको पता होगा कि एक विस्फोटक जोर भी होता है जिसके अंदर क्या होता है कि सरीर के अंदर जब बुखार हो जाता है और सरीर के ऊपर विबिन परक इसके लिए कि गर्म प्रिक्रती होती तो डारेक्ट स्तमाल ना करने के बज़ाए इसको सैध मिलाकर इस्तमाल करना ज्यादा उचित रहेगा टाइफआड के केस में अगर टाइफआड हो गया है टाइफआड को मंथर जवर भी कहते हैं इसका 600 मेली ग्राम इसके जो बीज होते हैं जो इसकी जो पौड आप देखieß रहे बहुत छोटे चोटे बीज होते हैं जो की लाल तथा खलके ब्राउनिस कलर के होते हैं इन बीज के जब आप 600 मिली ग्राम ले लेंगे तो उसमें बराबर मात्रा में तुलसी के पत्र डालने हैं तिरकटु का चून डालना है मुलेठी का चून लेना है और बनफसा मिल जाए और भी अच्छा है उसको आप डाल कर काड़ा बना लिजे और इसको 5 ग्राम इसमें अमलतास और डाल लिजे इसके बाद क्या होगा आप इसको छान के रख लीजे एक चौथा जब रह जाए तो इसको छान के आप रख लीजे आपको क्या करना है दिन में दो से तीन बार ल process बोलने में सपंटनी हो पाती है २हीं निकलते हैं और रू号 क्यू nhất केपड में और जो हो दिक्कत होती है स्वतASन संवंद्ध High रोग होते हैं जो रेस्पायट्री ट्रेक्ट में ब्रॉंकाइटिस के कारण भी होते हैं उसमें भी बहुत अच्छा कार्य करता है तो मैं कहूं कि टाइफाइड जीनकास की समझ्या और स्वास अवरोद मतलब लेने में स्वास लेने में जो समझ्या होती है उसके लिए आप इसको बहुत अच्छे से इस्तमाल कर सकते हैं इसी तरह से आपको इसका काड़ा बना लेना है और दिन में तीन बार इसको लेना है आठ गंटे के अंद्राल के बाद एल्प यह द्यान यह रखना है कि यह गर्म प्रिक्रति होती है जढ़ता मत्र में अगर आप इसको लेते हैं तो शर में दर्द भी होता आता है जिसको सिर्षूल कहा गया है अगर ऐसी कोई इस्तिति हो जाए तो गौंद कतीरे का सेवन इिए करना चाहिए गौंद कतीरे की ठंडी होती है और इसके काम कर देता है इसके प्रभाव को दे इन्फ्रामेटरी प्रोपर्टीज हैं वह से आप इसको यूज कर सकते हैं और अगर आप कोई जानकारी पसंद आए तो लाईक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए आपके उत्तम स्वास्ते के लिए आपके साथियों को स्वास्ते के लिए फिर मिलेंगे इनी बातो एक्षिन में कमेंट करके बताइए फिर मिलेंगे धन्यवाद परणाव